हेलो प्यारे साथियों, welcome back. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो हम पढ़ रहे हैं उत्तर प्रदेश पुलिस की कांस्टेबल की जो वैकेंसी है साठ हज़ार दो सौ चवालीस, इसका जो एग्ज़ाम होने वाला है फरवरी में, उसके लिए हम पढ़ रहे हैं। तो पॉलिटी है हमारी, एक क्लास हो चुकी है और आज की क्लास ये दूसरी है जिसमें हम नए राज्यों के गठन से अपना स्टार्ट करेंगे। तो चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं। लेकिन एक चीज़ बता देता हूँ मैं आपको, देखिए समय कम है हमारे पास और हम अभी ऐसा समझ लीजिए नोट्स के माध्यम से हम पढ़ रहे हैं। हम बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ रहे, हम थोड़ा पढ़ रहे हैं, लेकिन बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट पढ़ रहे हैं जिसका परीक्षा में आने का फुल पॉसिबिलिटी है। जो भाई हमारे बिल्कुल फ्रेशर है, जिन्होंने अभी से पढ़ना स्टार्ट किया है, उनके लिए भी बहुत अच्छा है ये। और जो बच्चे हमारे, जो भाई बहन हमारे काफ़ी लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए भी बहुत अच्छा है। तो उनकी रिवीजन हो जाएगा इससे, और जो फ्रेशर हैं उनकी भी तैयारी इस लेवल की हो जाएगी कि वो फाइट कर सकते हैं एग्ज़ाम में। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं नए राज्यों का गठन। ठीक है, जिस समय भारतीय संविधान हमारा लागू हुआ था उस समय, ठीक है, जब हमें स्वतंत्रता प्राप्त हुई, अंग्रेज़ों से हमने आज़ादी हासिल की, उसके बाद जो भारत था, जब राज्यों का गठन हुआ था उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है, क्योंकि उन्नीस सौ तिरपन से ही राज्यों का गठन होना स्टार्ट हुआ था। तो चलिए उन्हें देख लेते हैं कि कौन-कौन से राज्य का गठन हुआ। देखिए, सबसे पहले आंध्र प्रदेश राज्य आंध्र प्रदेश है और उसका गठन हुआ था एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन। ये परीक्षाओं में पूछे जाते हैं सवाल। आपसे एक राज्य दे देगा और पूछेगा कि इसका गठन कब हुआ था, ठीक है, या तो सन दे देगा या फिर पूरी तारीख और महासमित देगा। ठीक है, तो दूसरा गुजरात है जिसका गठन एक मई उन्नीस सौ साठ को हुआ था। तीसरा नागालैंड है जिसका गठन हुआ था एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ। गठन का मतलब इनकी जो स्थापना हुई थी, स्थापना दिवस। ठीक है, चलिए चौथा हरियाणा है, एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा की स्थापना हुई थी, यानी कि हरियाणा राज्य बना था। ठीक, पांचवा है हिमाचल प्रदेश, पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को हिमाचल प्रदेश राज्य बना। ठीक, छठा है मणिपुर, इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर। देखिए ऐसा नहीं है कि ये पहले नहीं थे, ये पहले भी थे, लेकिन एक राज्य का जो दर्जा दिया गया इनको इस तारीख में दिया गया। ठीक है, अगला है सात नंबर मेघालय, इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को मेघालय की स्थापना हुई। आठवां त्रिपुरा, इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को त्रिपुरा की स्थापना हुई। नवा है सिक्किम, सोलह मई उन्नीस सौ पचहत्तर को सिक्किम की स्थापना हुई। दसवां है मिजोरम, बीस फरवरी उन्नीस सौ सतासी को मिजोरम की स्थापना हुई। ग्यारहवां अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश बीस फरवरी उन्नीस सौ सतासी, ठीक है, नाइनटीन एट्टी सेवन को अरुणाचल प्रदेश की स्थापना होती है। बारहवां आ जाता है गोवा, तीस मई उन्नीस सौ सतासी, पुर्तगालियों से गोवा को लिया। ठीक है, कब लिया? तीस मई उन्नीस सौ सतासी को। ठीक, अगला है तेरह नंबर छत्तीसगढ़, एक नवंबर दो हज़ार को। ठीक, उसके अलावा नंबर चौदह उत्तराखंड 9 नवंबर 2000 को और झारखंड पंद्रह पंद्रह नवंबर 2000 को। ये जो तीन है ये बहुत ज़्यादा वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि यही ये तीनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और परीक्षाओं में कई बार पूछे भी गए हैं और पूछे जाने की संभावना है। इनको याद रखें, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड। झारखंड मध्य प्रदेश से अलग हुआ था, उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से अलग हुआ था और छत्तीसगढ़ कहाँ से अलग हुआ था ये आप हमको आप बताएंगे, ठीक है, कमेंट में बता देना। और सबसे लास्ट और अंतिम तेलंगाना जो बना था 2 जून 2014 को बना था, आंध्र प्रदेश से अलग होकर, ठीक है। इसके बाद जो हमारे दो केंद्र शासित प्रदेश बने, एक लेह और कौन सा बना था यह अब आप मुझे ये भी कमेंट बॉक्स में बताएंगे, ठीक है। दो जो हमारे कौन बने थे, केंद्र शासित प्रदेश बने थे, तो वो कौन कौन से बने थे ये अब आप मुझे कमेंट में बताना। आपको पता तो चले कि कुछ आप भी तो अपनी तरफ से तैयारी करो, ठीक है। इसके अलावा देख लेते हैं राज्यों का गठन महत्वपूर्ण तथ्यों के साथ में, ठीक है। देखिए राज्यों का गठन हुआ कैसे था, भाषा के आधार पर गठित पहला जो राज्य था वो आंध्र प्रदेश था उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है। श्री रामल्लू नाम के एक नेता थे, उन्होंने अनशन किया था, तिरपन दिन चला था, भूख हड़ताल की थी और उस समय ये सबसे पहले उन्नीस सौ तिरपन में बता कौन सा बना, आंध्र प्रदेश बना, ठीक है। अब राज्य पुनर्गठन आयोग का जो गठन हुआ था उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था, ठीक है। इसके जो अध्यक्ष थे वो फजल अली थे और इनके दो सदस्य भी थे जिनको के एम पनिक्कर एवं हृदयनाथ कुंजरू के नाम से जाना जाता है, ठीक है। परीक्षाओं में पूछे जाते हैं राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन कब हुआ था, तो कब हुआ था, उन्नीस सौ तिरपन को हुआ था। राज्य पुनर्गठन आयोग के जो अध्यक्ष कौन थे, फजल अली थे, ठीक है। इसको फजल अली आयोग के नाम से भी जानते हैं, फजल अली आयोग के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। और इनके दो सदस्य थे, अन्य दो सदस्य कौन थे, के एम पनिक्कर थे और हृदयनाथ कुंजरू थे, ठीक है। अब उत्तर प्रदेश का गठन 24 जनवरी 1950 को हुआ था। उत्तर प्रदेश पहले से ही हमारा राज्य बना हुआ, काफ़ी पुराना राज्य है, ठीक है। उत्तर प्रदेश का गठन कब हुआ था, 24 जनवरी 1950 को। ये चीज़ आप याद रखेंगे क्योंकि आप उत्तर प्रदेश की परीक्षा में बैठेंगे तो वहाँ पर उत्तर प्रदेश जीके भी ज़रूर आएगी, उसमें आपसे पूछा जा सकता है कि उत्तर प्रदेश की स्थापना कब हुई है, उत्तर प्रदेश का गठन कब हुआ, ठीक है। कब हुआ, 24 जनवरी 1950 को हुआ, ठीक। इसके अलावा कर्नाटक, केरल और मध्य प्रदेश की राजधानी की स्थापना, मध्य प्रदेश और राजस्थान की स्थापना 1 नवंबर 1956 को की गई। 1 नवंबर 1956 को किसकी, कर्नाटक की, केरल की, मध्य प्रदेश की और राजस्थान की। कब की गई, 1 नवंबर 1956। चार राज्य हैं, चार राज्य हैं, कौन सा, केरल, ठीक है, कर्नाटक, के आर, केरल, कर्नाटक, एमपी और आर जे, ये चार राज्य हैं जिनकी स्थापना की गई 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, ठीक है, याद रखेंगे। अब चलिए इसके अलावा देख लेते हैं। देखिए आप देख रहे हो मौलिक अधिकार, मूल अधिकार या फिर मौलिक अधिकार, ठीक है। हमें घूमने फिरने की आज़ादी, खाने पीने की आज़ादी, धर्म की आज़ादी, बोलने की आज़ादी, ये कौन देता है? ये फंडामेंटल राइट देते हैं, मौलिक अधिकार देते हैं। इनको कहाँ से लिया गया है? इनको यूएसए से लिया गया है, यानी कि अमेरिका के संविधान से लिया गया है, ठीक है। ये भारतीय संविधान के भाग तीन में है और अनुच्छेद बारह से पैंतीस में है, बारह से पैंतीस तक है, ठीक है। तो देख लेते हैं अनुच्छेद के बारे में, मौलिक अधिकार के बारे में, मूल अधिकार के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। देखिए बारह से पैंतीस तक है अनुच्छेद बारह। अनुच्छेद बारह कहता है राज्य की परिभाषा, राज्य की परिभाषा, ठीक। चलिए ये इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं बता रहा हूँ आपको। अनुच्छेद बारह कहता है राज्य की परिभाषा, राज्य में कौन कौन आएगा वो अनुच्छेद बारह बताता है, ठीक है। राज्य का मतलब ये नहीं उत्तर उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, झारखंड, बिहार, ये नहीं राज्य के मतलब। राज्य का मतलब आर्टिकल बारह बताता है कि राज्य में कौन कौन शामिल होंगे, ठीक है। ये कभी आप किताब खोल के देखना तो आपको पता चल जाएगा, ठीक। ये चलो मैं बता देता हूँ, जैसे शासकीय विद्यालय है, कोई कंपनी है, ठीक है, इस तरह की चीज़ें हैं इसमें आर्टिकल बारह में बहुत सारी, तो आप देख लेना, ठीक। चलिए देखिए आर्टिकल चौदह, समानता का अधिकार, समानता का अधिकार, समानता का अधिकार से मतलब समझते हो, आर्टिकल नंबर चौदह से अठारह तक है समानता का अधिकार। आर्टिकल नंबर चौदह से अठारह तक है समानता का अधिकार। परीक्षा में पूछ लिया जाता है कि समानता का अधिकार किस आर्टिकल के तहत आता है, तो चौदह से अठारह तक आता है, चौदह से अठारह तक आता है। देखिए आर्टिकल नंबर चौदह, चौदह कहता है समता का अधिकार, समता या समानता का अधिकार। अब विधि के समान संरक्षण भी हो सकता है, विधि के समान संरक्षण भी होता है, या फिर विधि के समान समानता भी हो सकता है, आर्टिकल नंबर चौदह, ठीक है, आर्टिकल नंबर चौदह। तो ऐसे ही जब हम आगे आर्टिकल पढ़ेंगे एक एक तो उसमें जान लेंगे। फिलहाल हम अभी मौलिक मौलिक अधिकार या फिर मूल अधिकार के बारे में जान रहे हैं कि ये छह तरह का होता है। क्या तरह का होता है? छह तरह का होता है। जो मौलिक अधिकार है वो छह होते हैं। पहला समता का अधिकार, दूसरा उन्नीस से बाईस स्वतंत्रता का अधिकार, और तीसरा तेईस से चौबीस शोषण के विरुद्ध अधिकार, और चौथा धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार पच्चीस से अट्ठाईस, और पांचवा होता है संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार जो उनतीस से तीस तक है, ठीक है, उनतीस और तीस दो आर्टिकल है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो आर्टिकल बत्तीस से पैंतीस तक है। परीक्षा में पूछा जाता है कि जो मौलिक अधिकार है या मूल अधिकार है, मूल अधिकार या मौलिक अधिकार फंडामेंटल राइट कितने प्रकार के होते हैं, तो छह प्रकार के होते हैं। कौन से? समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार, और लास्ट छठा संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है। ऐसे याद रखेंगे, इनके आर्टिकल भी याद रखेंगे कि कौन सा आर्टिकल से कौन से आर्टिकल तक ये होते हैं, ठीक है। आपने जान लिया, अगले आगे बढ़ते हैं।
देखिए, मूल अधिकार के बारे में कुछ थोड़ी सी इंपॉर्टेंट चीज़ हम जान लेते हैं, ठीक। जैसे चवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारी की श्रेणी से हटाकर अनुच्छेद तीन सौ के, तीन सौ के यानी कि ए के तहत विधिक अधिकार बना दिया गया। पहले ये मौलिक अधिकार में शामिल होता था संपत्ति का अधिकार, लेकिन वहाँ से हटाकर कौन से संविधान संशोधन, चौवालीसवां संविधान संशोधन के माध्यम से, जो कि 1978 में हुआ था। अब इसको आर्टिकल 300 के में रख दिया गया है और इसको विधि का अधिकार बना दिया गया है, जबकि पहले क्या था, पहले मूल अधिकार था। इसको भी बहुत बार परीक्षा में पूछा गया है कि कौन सा मौलिक अधिकार अब मौलिक अधिकार नहीं रहा और किस आर्टिकल में रख दिया गया है, बहुत बार पूछा है, तो इसको भी ध्यान रखेंगे। अगला पॉइंट है, मूल अधिकारों को संरक्षण हेतु अनुच्छेद 32 के तहत उच्चतम न्यायालय और अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालय पांच प्रकार की रिट जारी कर सकते हैं। ये रिट है बंदी प्रत्यक्षीकरण, परामर्श, प्रतिषेध, अधिकार परीक्षा और उत्प्रेषण। अनुच्छेद 32 के तहत, देखिए अनुच्छेद 32 बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अनुच्छेद 32, ठीक है। इसमें यही कहा गया मूल अधिकारों के संरक्षण हेतु, संरक्षण मतलब उनकी देखरेख के लिए, आपके मौलिक अधिकारों का हनन ना हो, उसका संरक्षण कौन करता है, सर्वोच्च न्यायालय करता है। तो सर्वोच्च न्यायालय जो करेगा आर्टिकल 32 के तहत करेगा, जबकि अनुच्छेद 226 के तहत कौन करेगा, उच्च न्यायालय करेगा। जो उच्च न्यायालय आपके राज्यों के उच्च न्यायालय होते हैं, जबकि भारत का एक ही न्यायालय है सर्वोच्च न्यायालय, वो करेगा आर्टिकल 32 के तहत, ठीक है। आपका हनन मतलब किसी मौलिक अधिकार का हनन हो जाए, जैसे आप कहीं घूमने जा रहे हो, सरकार कह दे कि नहीं आप यहाँ घूमने नहीं जाओगे, जबकि वहाँ पर कोई प्रतिबंध भी नहीं घूमने पर, या सरकार आपसे कह दे ये चीज़ नहीं खाओगे, ये कपड़ा नहीं पहनोगे, या आप बोलोगे नहीं, तो अगर आपके मौलिक अधिकार का हनन होता है तो आप सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो या फिर आप हाई कोर्ट जा सकते हो। सुप्रीम कोर्ट जाओगे आर्टिकल 32 के तहत, हाई कोर्ट जाओगे आर्टिकल 226 के तहत, ठीक है। तब ये न्यायालय तीन पांच प्रकार की रिट जारी करते हैं। पहला बंदी प्रत्यक्षीकरण, दूसरा परामर्श, तीसरा प्रतिषेध और चौथा अधिकार परीक्षा और पांचवा उत्प्रेषण, ठीक है। चलिए इनका मतलब क्या है फिर आगे बताएंगे हम। अगला पॉइंट है, राष्ट्रपति द्वारा आपातकाल की घोषणा के दौरान अनुच्छेद 19 में वर्णित मूल अधिकार स्वतः निलंबित हो जाते हैं। आर्टिकल नंबर 358 कहता है ये चीज़, यानी कि जब राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा करते हैं उस समय आर्टिकल 19 में जो मूल अधिकार दिए गए हैं वो अपना आप ही यानी कि स्वतः निलंबित हो जाते हैं। कैसे? अब आर्टिकल 358 ये कह रहा है कि राष्ट्रपति ने आपातकाल भारत में आपातकाल की घोषणा कर दी और आप कहें कि हमारे पास आर्टिकल 19 है, यानी कि हमें बोलने की आज़ादी है, हमें घूमने फिरने की आज़ादी है, हमें धर्म की स्वतंत्रता है, यानी कि कुछ आर्टिकल ऐसे हैं जो स्वतः ही निलंबित हो जाएंगे। उसमें आप जैसे आपातकाल लग जाता है दूसरे देश से, किसी दूसरे देश से झगड़ा हो जाता है, ठीक है, युद्ध हो जाता है, तो उसमें आप अपनी राय नहीं दोगे, बल्कि उसमें सरकार की राय मानी जाएगी, यानी कि जो सरकार फैसला लेगी वो माना जाएगा, आप उसमें कुछ नहीं कर सकते। उस ऐसी स्थिति में आपका आर्टिकल 19 निलंबित हो जाता है। कब होता है? जब राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा करते हैं, ठीक है। अब इसके अलावा आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं आगे क्या है। देखिए अब आगे आ जाता है मूल कर्तव्य। मूल कर्तव्य जो कि भाग 4 के में है, अनुच्छेद 51 का के है। आर्टिकल 51 का के में क्या है? मूल कर्तव्य है। भाग 4 के में मूल कर्तव्य है, ठीक है। मूल कर्तव्य को स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर, किसकी सिफारिश पर? स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा जोड़ा गया था। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही सारी परीक्षाओं में पूछा गया है कि मूल कर्तव्य भारतीय संविधान के भाग 4 में है। अब ये किसके सिफारिश पर जोड़ा गया था? तो वो कौन थे? स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर जोड़ा गया था। अब पूछ ले किस संविधान संशोधन के द्वारा, तो बयालीसवां संविधान संशोधन है जो हुआ था 1976 में, ठीक है। इसके अलावा अब देख लेते हैं कि प्रारंभ में मूल कर्तव्य की जो संख्या थी वो 10 थी, लेकिन वर्तमान में 11 है। एक और एक्स्ट्रा हो गया, एक और बढ़ गया है, तो वो कौन सा है? 11वां मूल कर्तव्य 86वें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा जोड़ा गया था। जो पहले 10 थे मूल कर्तव्य, लेकिन वर्तमान में 11 है, तो जो 11वां है वो 86वें संविधान संशोधन यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से जोड़ा गया था। कौन सा था? 86। कब हुआ था? 2002 में हुआ था, जो 6 से 14 वर्ष के प्रतिपाल्य के लिए शिक्षा का अवसर प्रदान करने के माता-पिता या संरक्षण के कर्तव्य का प्रावधान करता है, यानी कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए है ये। कौन सा? 11वां मूल कर्तव्य, ठीक है। चलिए अब इसके अलावा थोड़ा और देख लेते हैं हम क्या है। इसके अलावा हम कुछ जो है राज्य के नीति निर्देशक तत्व के बारे में हम जान लेते हैं। राज्य के नीति निर्देशक जो कि भाग 4 में है। कहाँ है? भाग 4 में है। आर्टिकल नंबर 36 से 51 तक है, ठीक है। देखिए भाग एक, भाग एक में राज्य के बारे में, देश के बारे में बताता है, राज्यों के बारे में बताता है, उनके क्षेत्र के बारे में, उनकी सीमा के बारे में बताता है भाग 1 में, ठीक है, जो कि 1 से लेकर 4 तक है। भाग 2 में नागरिकता है जो कि 5 से लेकर 11 तक है। भाग 3 में आपके फंडामेंटल राइट है यानी कि मूल अधिकार है जो कि 12 से 35 तक है। और भाग 4 में आपका राज्य के नीति निर्देशक तत्व यानी कि राज्य के कल्याण के बारे में बात करता है, राज्यों के बारे में क्या पॉलिसी बनेंगी, क्या नियम, नियम होंगे, क्या रूल होंगे, वो सभी के बारे में बात करता है। कौन सा? भाग 4 संविधान का, जो कि आर्टिकल 36 से 51 तक है।
और भाग चार के में मूल कर्तव्य है जो कि आर्टिकल नंबर इक्यावन का के में है। ठीक है, चलिए इसका उपबंध संविधान के भाग चार के भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन में किया गया है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व बहुत ही बहुत ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है। कहाँ से लिया गया है? ये आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। लिख देता हूँ, आयरलैंड के संविधान से लिया गया, या फिर आयरिश भी आ जाता है लिखा हुआ, आयरिश। ठीक है, आयरिश के संविधान से क्या लिया गया है? राज्य के नीति निर्देशक तत्व, जो कि भाग चार में है, संविधान के भाग चार में है, और आर्टिकल पूछता है तो छत्तीस से इक्यावन तक दिए गए हैं। अगला पॉइंट है, यह है गैरवाद योग्य है, अर्थात न्यायालय द्वारा इसे लागू नहीं कराया जा सकता। इसे न्यायालय द्वारा लागू नहीं किया जा सकता, जबकि आपका जो मूल अधिकार है उनको न्यायालय लागू कराता है। ठीक है, अगला पॉइंट है, इसका उद्देश्य लोक कल्याणकारी राज्य एवं सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना करना है। मैंने अभी आपको बताया था राज्यों के कल्याण के बारे में, लोगों के कल्याण के बारे में, ठीक है, नए नए रूल के बारे में, लोगों के विकास के लिए, राज्य के विकास के लिए ये क्या काम करते हैं। ठीक है, चलिए अब इसके अलावा एक पॉइंट आगे और देख ले। भारत का राष्ट्रपति होता है, भारत का राष्ट्रपति देश का प्रथम नागरिक होता है, संघ की कार्यपालिका का प्रमुख होता है। संघ की जो कार्यपालिका होती है उसका प्रमुख होता है, याद रखेंगे, पूछा जाता है परीक्षा में। तीनों सेनाओं का प्रधान भी होता है, प्रधान सेनापति, तीनों सेना, वायु सेना, जल सेना और थल सेना। ठीक है, तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। ये इसके बारे में अब जान लेते हैं राष्ट्रपति के बारे में कुछ थोड़ा सा। देखिए राष्ट्रपति, राष्ट्रपति के बारे में हम जान लेते हैं थोड़ा। देखिए राष्ट्रपति की जो पदावधि होती है, यानी कि राष्ट्रपति अपने पद पर कब तक काम करता है? पाँच वर्ष तक काम करता है राष्ट्रपति। ठीक है, इसका, इसका जो निर्वाचन होता है वो निर्वाचन मंडल के द्वारा होता है। इसमें संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य होते हैं, राज्यों की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं और दिल्ली और पांडुचेरी विधानसभा के निर्वाचित सदस्य इसमें भाग लेते हैं। इसका जो इलेक्शन होता है वो अप्रत्यक्ष रूप से होता है। इसका अप्रत्यक्ष मतलब इनडायरेक्टली वोट, इसमें जनता वोट नहीं करती, बल्कि जनता के जो प्रतिनिधि होते हैं वो इसमें वोट करते हैं। किसमें? राष्ट्रपति के चुनाव में। पदावधि कितनी होती है? पाँच वर्ष की होती है। अगर ये त्यागपत्र देंगे अपना तो उपराष्ट्रपति को अपना त्यागपत्र सौंपेंगे। ठीक है, इन्हें पद से हटाया जा सकता है, लेकिन हटाएंगे कैसे? महाभियोग के द्वारा। महाभियोग लाया जाएगा, आर्टिकल नंबर इकसठ महाभियोग। ठीक है, चलिए अगर शपथ की मैं बात कर लेता हूँ। भारत के मुख्य न्यायाधीश इनकी अनुपस्थिति में उच्चतम न्यायालय के उपबंध वरिष्ठतम न्यायाधीश के समक्ष, यानी कि इसकी जो शपथ होगी, राष्ट्रपति जो शपथ लेते हैं भारत के मुख्य न्यायाधीश इनको शपथ दिलाते हैं। अगर भारत के मुख्य न्यायाधीश नहीं है तो उनकी अनुपस्थिति में उच्चतम न्यायालय के जो दूसरे नंबर के वरिष्ठतम जो वहाँ उस समय उपलब्ध होंगे वरिष्ठतम न्यायाधीश, वो इनके समक्ष राष्ट्रपति शपथ लेंगे। यानी कि CJI, chief justice of India, इनको शपथ दिलाते हैं। अगर वो नहीं होंगे तो उच्चतम न्यायालय के, सर्वोच्च न्यायालय के दूसरे जो न्यायाधीश होंगे यानी कि सीजीआई से नीचे, वो इनको शपथ दिलाएंगे। योग्यता की हम बात कर लेते हैं तो भारत के नागरिक हों सबसे पहली बात। दूसरी बात, 35 वर्ष की आयु पूरी कर चुके हों, यानी कि अगर 34 वर्ष के भी हैं, साढ़े चौंतीस के भी हैं, यानी कि चौंतीस महीने, चौंतीस साल ग्यारह महीने और उनतीस दिन के भी हैं तब भी नहीं, यानी कि 35 वर्ष पूरी हो चुकी हो, ठीक है। इसके अलावा लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने के योग्य हो, यानी कि लोकसभा के सदस्य होने की योग्यता ये रखते हों, ठीक है, ये राष्ट्रपति के लिए इम्पोर्टेंट है। उम्मीद करता हूँ आपने समझा होगा। देखिए हम पॉइंट पॉइंट हम याद कर रहे हैं, पॉइंट पॉइंट हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, हम केवल रिवीजन कर रहे हैं, फास्ट रिवीजन, बहुत जल्दी से हमारा सिलेबस कंप्लीट हो जाए क्योंकि समय बहुत कम है हमारे पास। इसके अलावा मैंने अभी आपको बताया था आर्टिकल नंबर 61 के तहत क्या होता है, महाभियोग की प्रक्रिया अपनाई जाती है किस पर, राष्ट्रपति पर, इनको पद से हटाने के लिए लाया जा सकता है, किसी भी सदन में लाया जा सकता है। सदन का मतलब राज्यसभा या फिर लोकसभा, कोई सा भी सदन हो सकता है इनको हटाने के लिए, राज्यसभा या लोकसभा दोनों सदन, ठीक है। दो सदन होते हैं संसद के, पार्लियामेंट के, संसद के दो सदन होते हैं। पहला राज्यसभा जिसको हम उच्च सदन बोलते हैं या प्रथम सदन बोलते हैं, ठीक है। दूसरा होता है लोकसभा जिसको हम निम्न सदन बोलते हैं या फिर लोअर सदन बोलते हैं, जिसको जनता का सदन भी बोलते हैं, किसको, लोकसभा को, ठीक है। अब इसके अलावा जो पारित होगा दोनों सदनों द्वारा अलग अलग ये पारित करना पड़ेगा और इसके अलावा कुल सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से इसको पास कराना पड़ेगा। जो महाभियोग की प्रक्रिया जो संसद के किसी भी सदन में लाई जाएगी उसके कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई से, कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई से, यानी कि स्पेशल मेजोरिटी के साथ में इसको पास कराना पड़ेगा, ठीक है। जैसे अब 500 कितने 45 सदस्य हैं लोकसभा में, ठीक है, अब इसका दो तिहाई से पास कराना इसको पड़ेगा, ठीक। चलिए अब इसके अलावा आगे हम बढ़ते हैं, उपराष्ट्रपति के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। उपराष्ट्रपति के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। देखिए उपराष्ट्रपति शपथ कौन दिलाता है, शपथ राष्ट्रपति दिलाते हैं उपराष्ट्रपति को। कार्यकाल इनका 5 वर्ष का होता है, लेकिन पुनर्निर्वाचन के लिए पात्र है, यानी कि दोबारा भी बन सकते हैं, ठीक। सभा, राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, कौन होता है, उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति ही राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। बहुत ही ज़्यादा सारे परीक्षाओं में अभी तक पूछा गया है सवाल है, ठीक है, कि राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है, उपराष्ट्रपति होता है। निर्वाचन की हम बात कर लेते हैं। लोकसभा एवं राज्यसभा के सदस्यों द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली एवं एकल संक्रमणीय मत द्वारा इसकी वोटिंग होती है।
यानी कि इसको भी हम कह सकते हैं कि अप्रत्यक्ष रूप से इसका चुनाव होता है, इनडायरेक्टली इनका भी चुनाव होता है। किसका? उपराष्ट्रपति का। अगर ये त्याग पत्र देते हैं तो राष्ट्रपति को ये त्याग पत्र देंगे। राष्ट्रपति किसको देंगे? उपराष्ट्रपति को। उपराष्ट्रपति किसको देगा? राष्ट्रपति को। ठीक है, शपथ कौन दिलाता है राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को? राष्ट्रपति दिलाता है। जबकि राष्ट्रपति कौन दिलाता है? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश दिलाते हैं, यानी कि CJI, chief justice of India. ठीक है, कार्यकाल की हमने बात कर ली, पाँच वर्ष का इनका कार्यकाल होता है। जबकि योग्यता की मैं बात करता हूं तो भारत का नागरिक हो, सबसे पहली बात, भारत में अगर आप किसी पद पर बैठोगे तो भारत का नागरिक होना ज़रूरी है। ठीक है, मैं बात करता हूँ भारत के, भारत की केवल पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, राष्ट्रपति के लिए भी पैंतीस है, उपराष्ट्रपति के लिए भी पैंतीस है। राज्यसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्य इसमें हो, योग्यता हो कि राज्यसभा का सदस्य बन सकता है। जबकि राष्ट्रपति लोकसभा का है और उपराष्ट्रपति किसका है? राज्यसभा का है। ठीक है, इसके अलावा अब हम आगे बढ़ेंगे। चलिए आज की इस वीडियो में यही रखेंगे और कल से पढ़ेंगे हम केंद्रीय मंत्री परिषद के बारे में जानेंगे कल से, ठीक, कल की वीडियो में। तो चलिए बताइए कैसी लगी आपको ये वीडियो। हम पढ़ रहे हैं उत्तर प्रदेश कांस्टेबल की जो भर्ती अभी जिसका एग्जाम फरवरी में होने वाला है उसके लिए पढ़ रहे हैं। और हम पढ़ रहे हैं क्या? पॉलिटी। पॉलिटी नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, हमारे साथ जुड़ जाइए। इसी तरह से पॉइंट वाइज हम पढ़ेंगे बहुत सारे सिलेबस को बहुत कम समय में और बहुत अच्छी तरीके से कवर करेंगे। किसी प्रकार का कोई डाउट है तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पर, जिसका ये है पिछहत्तर बीस बयासी चौरासी सतासी, seven five two zero eight two eight four eight seven पर आप मुझे मैसेज भी कर सकते हैं अगर आपका कोई डाउट है किसी प्रकार का। और एक चीज़ बता देता हूँ, जो हम पढ़ रहे हैं इसके नोट्स आपको व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएंगे। व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाइए, व्हाट्सएप ग्रुप में आप ऐड हो जाइए। वहाँ पर जो भी क्लास होगी उसके नोट्स आपको उस ग्रुप में मिल जाएंगे। अभी हम पॉलिटी पढ़ रहे हैं, उसके बाद हम हिंदी भी पढ़ेंगे इसमें, ठीक है। और हिंदी के अलावा हम कुछ मैथ के ऐसे टॉपिक पढ़ेंगे, ऐसे क्वेश्चन हम जानेंगे जिनका आने की पॉसिबिलिटी लगभग मैं कह सकता हूँ नाइन्टी टू हंड्रेड परसेंट होती है किसी भी एग्जाम में, तो उन क्वेश्चन को भी जानेंगे। यानी कम समय में बहुत अच्छी तैयारी के लिए हम कोशिश करेंगे कि दो महीने में हम इतना कर लें कि हमारा काम हो जाए, ठीक है। समय रहा तो हम रीजनिंग भी करेंगे, और जैसे मैं ये करा रहा हूँ पॉलिटी, इसी हिसाब से हम बहुत सारा सिलेबस कंप्लीट करने की मैं योजना बना रहा हूँ, समय निकाल रहा हूँ, ठीक है। मैं तैयारी कर रहा हूँ कि आपका सिलेबस मैं समय पर कंप्लीट करा दूँ, ठीक है। तो बहुत अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए। सब्सक्राइब कर लीजिए, मेहनत से पढ़िए, बहुत सारी वैकेंसी भारत के इतिहास में अभी तक इतनी वैकेंसी नहीं आई जितनी आपको मिल रही है, साठ हज़ार दो सौ चौवालीस। पुलिस विभाग में इतनी कभी भी किसी भी राज्य में भारत में, भारत के इतिहास में नहीं आई अभी तक, ठीक है। बहुत ज़्यादा वैकेंसी, आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा। तो ईमानदारी से पढ़िए, ईमानदारी से, और आपका काम हो जाएगा, ठीक है। धन्यवाद।